Hare Krishna, आप सबको Gita Jayanti की हार्दिक शुभकामनाएं। मोक्षदा एकादशी का दिन है और ये वो दिन है जब 5000 साल पहले लगभग भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बोली थी Shrimad Bhagavad Gita on today's auspicious day which is Mokshada Ekadashi. क्योंकि Gita Jayanti का उत्सव है तो थोड़ा भगवद गीता का महात्म्य तो हम्म, करना चाहिए, why not. सो महाभारत के अंदर बड़ा ही सुंदर वर्स आता है श्रीमद् भगवद गीता के महात्म्य में, और ये इस प्रकार से है। तो ये महाभारत के भीष्म पर्व में आता है, 43rd chapter verse number 1। Vaishampayana उवाच गीता सुगीता कर्तव्या किम मन्ये शास्त्र विस्तरे या स्वयं पद्मनाभस्य मुख्य पद्माधि विनिश्चिताः। महर्षि वैशंपायन ने कहा, यदि कोई नियमित रूप से तथा भक्ति पूर्वक भगवान श्री कृष्ण के मुखारविंद से निसृत इस दिव्य गीता का पठन करता है, उसे अन्य शास्त्रों के अध्ययन की क्या आवश्यकता है। सो, हम जानते हैं हमारे शास्त्र, उसमें वेद भी हैं, पुराण भी हैं, उपनिषद भी हैं, सब आते हैं उसके अंदर। नाइस, श्रुति भी है, स्मृति है, वाओ, इतिहास भी है, महाभारत, रामायण। पर इसमें सारी टीचिंग्स का जो एसेंस है वो मिलता है श्रीमद् भगवद गीता के अंदर। तो यहाँ पर वैशंपायन मुनि बता रहे हैं कि भगवद गीता इतना कंडेंस नेक्टर है कि जो कुछ भी वेद शास्त्रों में एग्रीगेट रूप से दिया गया है ना, वेल, उसका कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म मिल जाता है हमें श्रीमद् भगवद गीता के अंदर। तो भगवान के साथ संबंध वो भी मिल जाता है, भगवान तक पहुंचना कैसे है ये भी मिल जाता है, और फिर वहां पर पहुंचने के बाद मिलेगा क्या ये भी मिल जाता है। गलत रास्ते कौन से हैं ये बताया गया है, अल्टीमेट रास्ता क्या है वो भी बताया गया है, सीढ़ी क्या है भगवद गीता के अंदर वो भी बताया गया है, सब कुछ है। अरे सीढ़ी भगवान तक पहुंचने की स्टेप बाय स्टेप भी अगर दी हो, अद्भुत। बल्कि एक Gita Mahatmya के श्लोक के अंदर ये भी आता है कि वास्तव में 18 अध्याय और कुछ नहीं है, ये 18 सीढ़ियां हैं, so that we reach Krishna. Yes, तो इसीलिए भगवद गीता जो है सारे शास्त्रों का सार है। इसलिए अगर गीता को नहीं पढ़ा तो sir you are missing something really serious. So अगला श्लोक भी महाभारत से आता है और वो इस प्रकार से है। गीता गंगा च गायत्री गोविंदेति हृदय स्थिते चतुर्गा कार्य संयुक्तो पुनर्जन्म न विद्यते। जिसने अपने हृदय में चार ग कार अर्थात गीता, गंगा, गायत्री और गोविंद धारण किए हो, उसे इस संसार में पुनर्जन्म नहीं लेना पड़ेगा। तो इसलिए चार ग, तो चार ग में जो तीन ग है यानी कि गंगा, गीता, गायत्री, ये तीन जो ग है ये चौथे ग से हमें मिला देते हैं। यस, वास्तव में जो तीन ग है ये चौथे ग की ओर से लेके जाते हैं, because ये तीन ग है इनमें कृपा है।
और साथ ही जब ये तीन ग करें तो चौथे ग के बारे में सोचना चाहिए, यानी गोविंद के बारे में सोचना चाहिए। यानी जब गंगा में स्नान करें जो कि भगवान के चरणों से निकली है तो गोविंद का स्मरण करें। अगर हम गीता का पाठ करें तो गोविंद का स्मरण करें, और जब गायत्री का पाठ करें तो भी गोविंद का स्मरण करें। यस, क्योंकि वास्तव में ये हमें भगवान श्री गोविंद से मिलाती है। तो इसमें भगवान श्री कृष्ण के मुखारविंद से निकली है श्रीमद् भगवत गीता। तो जो गायत्री है भगवान की वेणु से निकली है। यस, ओमकार जब निकलता है तो ब्रह्मा जी कानों में जाता है, उनके मुख से निकलती है गायत्री, राइट। उसके बाद फिर वेद शास्त्र आते हैं और अल्टीमेटली श्रीमद् भागवतम आता है। बट यस, गायत्री आई है भगवान की वेणु से, भगवद गीता आई है भगवान के मुखारविंद से, और गंगा मैया आई है भगवान के चरणों से। लेकिन ये सब के सब चाहती हैं, तीनों ग चाहते हैं हम चौथे ग से हम मिल लें, उनकी सेवा में लग जाएं, यानी भगवान श्री गोविंद की सेवा में लग जाएं। तो अगला श्लोक गीता महात्म्य में इस प्रकार से है। गीताया पुस्तकम यत्र यत्र पाठ प्रवर्तते तत्र सर्वाणि तीर्थानि प्रयागादीनि तत्र वै। जिस स्थान पर गीता की पुस्तक रखी हो तथा नित्य उसका पठन किया जाता हो, उस स्थान पर प्रयाग आदि सभी तीर्थ विद्यमान होते हैं। तो अगर हम किसी भी तीर्थ में जाएं तो उसका पर्पस क्या है? थोड़ा घूमना फिरना, टिक्की खाना, लस्सी पीना, ऐसा क्या? नहीं जी, किसी भी तीर्थ स्थान पे जाकर के हमें क्या करना चाहिए? हरि कथा को सुनना चाहिए। हरि कथा ना वैसे दो प्रकार की होती है, एक तो हरि के बारे में कथा है, उसको बोलते हैं हरि कथा, और जो हरि ने कथा की है उसको भी बोलते हैं हरि कथा। तो श्रीमद् भागवतम है हरि कथा, यानी हरि के बारे में कथा, और श्रीमद् भगवद गीता है हरि के द्वारा की गई कथा। तो इसीलिए हम किसी भी तीर्थ स्थान में जाएं, हमें क्या करना चाहिए? हरि कथा। यस, और हो सकता है आप किसी ऐसे स्थान में जो कि तीर्थ ना हो, जैसे दिल्ली हो गया, न्यूयॉर्क हो गया, आ, या फिर सिडनी हो गया, मेलबर्न हो गया, मॉस्को हो गया। अब तीर्थ स्थान तो नहीं है, अब क्या करेंगे जी? वेल, अगर आप जहां पर हैं और वहां पर रहकर के अगर आप गीता का पाठ करते हैं तो आपका हृदय वास्तव में तीर्थ बन जाएगा। यस, और ये सबसे अधिक जरूरी है। बजाय कि हम दिल्ली वाले भाव में, संसार वाले भाव में जाए वृंदावन में रहें और वहां पर टिक्की खाएं, लस्सी पिएं, उससे बढ़िया जहां पर हैं उस जगह पर रहते हुए अपने हृदय को तीर्थ स्थान बनाएं। लेकिन वो कैसे संभव होता है? वेल, अगर हम श्रीमद् भगवद गीता का पाठ करते हैं नियमित रूप से तो हमारा हृदय धाम बन जाता है, तीर्थ बन जाता है। ये श्लोक आ रहा है वैष्णव तंत्र से, जिसको कोट किया है श्रील सूत गोस्वामी जी ने, और इस प्रकार से है। गीताभ्यासम पुनः कृत्वा लभते मुक्तिमुत्तमाम, गीता उच्चार संयुक्तो म्रियमाणो गतिम लभेत। गीता का पुनः पुनः अध्ययन करके मनुष्य मोक्ष प्राप्ति भी कर सकता है। मृत्यु के समय केवल गीता शब्द के उच्चारण मात्र से भी मनुष्य मोक्ष प्राप्ति कर सकता है। वाओ! तो हमें क्या करना है? पुनः पुनः पढ़ना है श्रीमद् भगवद गीता को। अच्छा, तो इससे भला क्या होगा? अगर आप पुनः पुनः पढ़ेंगे तो गीता आपकी चेतना में इतनी ज्यादा समाहित हो जाएगी कि जो आप जब शरीर छोड़ रहे होंगे तो आपके मुख से निकल जाएगा गीता।
और आप चल बसे। तो अगर कोई मरते वक्त सिर्फ इतना बोल देता है गीता, ऐसे व्यक्ति को भी मुक्ति प्राप्त हो जाती है। तो इससे लेकिन कैसे संभव होगा, यही बताया गया श्लोक के अंदर। पुनः पुनः आपको भगवद गीता का पाठ करना पड़ेगा। आपको सोचे जिंदगी भर करेंगे मस्ती खोरी, आखिर बोले गीता और फिर मेरे मुक्ति हो जाएगी। ऐसे नहीं होता साहब जी, यहाँ वो पुनः पुनः पहले करना पड़ता है, चेतना में गीता को घुसाना पड़ता है, तभी तो मृत्यु के वक्त जब बहुत ज्यादा कष्ट का समय होता है, कफ पित्तवास से गला भरा होता है, आंखें फूट फूट के बाहर आ रही होती है, प्राणवायु चीर फाड़ करे बाहर आ रही होती है, मानो चालीस हजार बिच्छू एक साथ काट रहे हो, इतने कष्ट के समय भला गीता कैसे निकलेगा? उस वक्त तो सेन्योरिटा ऐसे करके व्यक्ति मरेगा। सर अगर आपने गीता पढ़ी होगी ना तो आपके मुख से निकलेगा गीता। हाँ, तो ऐसे में व्यक्ति को मुक्ति प्राप्त हो जाती है अगर कोई मरते वक्त सिर्फ गीता, सिर्फ ऐसा उच्चारण भी कर देता है तो। साथ ही वैष्णव संत ने बताया गया है, गीतार्था श्रवणासक्तो महापाप युतोपि वा वैकुंठम समवाप्नोति विष्णुना सह मोदते। कोई अत्यंत पापी भी यदि ध्यानपूर्वक गीता का अर्थ समझकर, हम्म, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यानपूर्वक गीता का अर्थ समझकर उसका श्रवण करता है तो उसे विष्णु का परम धाम वैकुंठ प्राप्त होता है। तो पहले तो चेतना को बनाना पड़ेगा हमें वैकुंठ। तो चेतना में भला वैकुंठ कैसे आएगा? वैकुंठ का मतलब है वै का मतलब बिना, कुंठा मतलब एंजाइटी, यानी बिना एंजाइटी की आपकी चेतना कब हो जाएगी? पहले तब होगी अगर आप गीता का नियमित रूप से पाठ करते हैं। तो अगर कोई अर्थ समझ करके गीता का पाठ करे, यानी कि श्लोक कई लोग पढ़ते जाते हैं, ना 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 सारे श्लोक आ रहे सर अर्थ समझा इसका? है है अर्थ नहीं समझा इसका। अर्थ समझ करके ध्यान पूर्वक अगर कोई भगवद गीता का पाठ करेगा तो उसकी चेतना जो है वो वैकुंठमयी हो जाएगी या गोलोकमयी हो जाएगी। और ऐसी गोलोकमयी वैकुंठमयी चेतना के साथ जब व्यक्ति अपना जीवन अंत भी अगर करता है कभी प्रारब्ध के अनुसार, तो ऐसे व्यक्ति को वैकुंठ प्राप्ति होती है। देखिए वैकुंठ जाना, भगवान के धाम जाना, दम लगता है इसके लिए। सोचिए स्वर्ग जाने के लिए लोगों को कितने त्याग करने पड़ते हैं, यज्ञ इत्यादि करने पड़ते हैं, और ऊपर के लोग महार लोग, तपोलोक, जनलोक, ब्रह्मलोक, और अधिक तपस्या करनी पड़ती है। अरे निराकार ब्रह्म में जाने के लिए भी लोग कितने हरिद्वार और ऋषिकेश की गुफाओं में बैठे तपस्या कर रहे हैं, कुछ नहीं प्राप्त होता जी, कितने जन्म लग जाते हैं। फिर ये तो और ऊंचा लक्ष्य है, निराकार ब्रह्म ज्योति के पर है वैकुंठ जाना, उनमें फिर भगवान श्री कृष्ण के गोलोक वृंदावन जाना। अरे ऐसे हो जाएगा क्या? जोर लगाना पड़ता है उसके लिए, मेहनत करनी पड़ती है उसके लिए, कृपा में प्लग इन करना पड़ता है। यस, तो भला कृपा कहां पर है? ये पंखे और फानूस से कृपा करने वाली नहीं सर, ये भगवत गीता के अंदर ही तो कृपा है। तो कृपा में प्लग इन करेंगे, then we will have वैकुंठमयी कॉन्शियसनेस, वैकुंठमयी चेतना के साथ, then we can enter Vaikuntha.
of Lord Vishnu, of Lord Narayan और गोलोक वृंदावन ऑफ लॉर्ड श्री कृष्ण। साथ ही अगला श्लोक आ रहा है पद्म पुराण से और वहां बताया गया है गीता में हृदयम पार्थ, गीता में सारमुत्तमम, गीता में ज्ञानम अत्युग्रम, गीता में ज्ञानम अव्ययम। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे पार्थ, गीता मेरा हृदय है। वाओ, Gita is Lord Krishna's heart. अद्भुत। गीता मेरा स्वरूप है, गीता मेरे विषय में परिपूर्ण, अव्यय एवं अत्यंत शक्तिशाली ज्ञान है। सो गीता मेरा हृदय भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं। सोचिए, मतलब भगवान क्या चाहते हैं, उनकी भावना, उनकी करुणा गीता के रूप में बाहर आती है। सो गीता में हृदयम पार्थ। साथ ही भगवान कृष्ण बता रहे हैं ये मेरा स्वरूप है। मतलब ये जो अठारह अध्याय है ना, ये मान के चलना, ये अठारह अध्याय भगवान का स्वरूप ही है। कुछ चैप्टर्स हैं उनके चरण हैं, कुछ उनकी जांघें हैं, कुछ उधर और, और फिर उनका वक्षस्थल है, उनका चेहरा है और भुजाएं हैं और दैट्स कृष्णा। जैसे श्रीमद् भागवत में ऑल्सो साक्षात कृष्णा, उस तरह से भगवद गीता को साक्षात स्वरूप लेके चलना चाहिए। यस, साथ ही बताया जा रहा है कि ये अत्युग्रम यानी कि ऐसा ज्ञान है जो कि परिपूर्ण है अपने आप में, अव्यय है, कभी खत्म नहीं होता। इसमें कोई एडिटिंग नहीं चाहिए, कोई रिवाइज एडिशन नहीं चाहिए कि भगवान कृष्ण बोले पिछली बार ना ऐसी वो कुछ श्लोक मैं मिस कर गया था, आ, मैं कुछ श्लोक अगली बार ऐड करा सकता हूँ ना जी ना। ये जो सात सौ श्लोक हैं complete, there is no revised edition, there is no corrected edition, there is no edited edition, enlarged edition. सात सौ श्लोक, सात सौ श्लोक कंप्लीट, अव्ययम। तो इससे ये हो सकता है कि हम उस ज्ञान से दूर चले जाएं, संसार में लिप्त हो जाएं, लेकिन ये ज्ञान ये एज इट इज रहता है, ये कभी नष्ट नहीं होता, इसमें कभी भी ना कोई करेक्शंस नहीं आती, नेवर एवर, परफेक्ट नॉलेज है ये। साथ ही भगवान बता रहे हैं गीता में ज्ञानम अत्युग्रम, अर्थात ये परिपूर्ण है, इट इज कंप्लीट नॉलेज. और आगे पद्म पुराण में बताया जा रहा है और इस श्लोक इस प्रकार से है, गीता में चोत्तमम स्थानम, गीता में परमम पदम, गीता में परमम गुह्यम, गीता में परमो गुरु। गीता मेरा सर्वोच्च स्थान है, गीता ही मेरा परम पद वैकुंठ धाम है, गीता मेरी सबसे गुह्यतम संपत्ति है, गीता मेरा सर्वोच्च गुरु है। तो गुह्यतम भी है, वेरी कॉन्फिडेंशियल। अब कई लोग देखिए मार्केट के अंदर ना, कई लोग गीता तो बोल रहे हैं गीता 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 गीता, लेकिन एक्चुअली गीता है क्या पता ही नहीं जी। गीता सार के रूप में जो बिकता है ना, जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो हुआ था अच्छा हुआ, जो होगा अच्छा होगा, क्या लेके आए थे क्या लेके चले जाओगे, एक्चुअली ये गीता सार नहीं है। यस, तो गीता सार जो है अगर आपको पढ़ना है तो उसके लिए आप सिर्फ इंट्रोडक्शन पढ़ लीजिए भगवद गीता यथारूप का, दैट्स इट. तो इसीलिए गीता सार भी लोगों को नहीं पता, इवन उसका समरी वर्जन भी नहीं पता, बिकॉज इट इज गुह्यतमम, बहुत ही कॉन्फिडेंशियल नॉलेज है ये। यस, इससे मैंने देखा कई बार ऐसे लोग भी हैं जो कि वैसे अध्यात्मवादी बनते हैं और गीता पे किताबें लिखी उन्होंने, लेकिन अगर आप उसको पढ़ेंगे ना, उसका गीता से कोई कनेक्शन नहीं। मैंने ऐसे ही फिलोसोफर सुन रहा था, उसने बोला गीता का सार है संघर्ष।
वाह प्रभु, कहाँ है तेरे चरण, एक बार आरती उतार लूं मैं, तूने कहां से निकाल लिया भाई? गीता का मूल सार जो है संघर्ष नहीं है। इसको पूरा हमारा एक वीडियो है ऑफ कोर्स कि गीता का मुख्य संदेश क्या है, मुख्य अर्थ क्या है, संघर्ष या भक्ति। तो वैसे तो बहुत क्लियर है भक्ति दी गई है, लेकिन when we are clouded by ignorance और साथ ही हम किसी प्रमाणिक गुरु की शरण में नहीं जाते, बैठ के उस किताब खोल ली हमने, हमको लगा हमने फला फला इंस्टीट्यूट से पढ़ा हुआ है तो हम तो जान लेंगे जी, ऐसा कुछ नहीं होता साहब, हमें जाना पड़ता है गुरु के पास। भगवद गीता में खुद भगवान बता रहे हैं कि हमें एक गुरु के पास जाना चाहिए जो वाकई में भगवद गीता को जीता है, जो भगवान का भक्त है, उससे जा करके हमको भगवद गीता सीखनी चाहिए। नहीं तो ऊपटांग मीनिंग देने वाले तो बतेरे पड़े हुए हैं, वो तीन तीन वॉल्यूम की भगवद गीता लिखी हुई है, जिसको जबकि उसका गीता से कोई लेना देना ही नहीं है। लो जी, तो इसीलिए बहुत ही गुह्यतम ज्ञान है। साथ ही भगवान कृष्ण बोल रहे हैं कि वास्तव में भगवद गीता मेरा गुरु है। गुरु का मतलब ये भगवान की विद्या शक्ति से लिप्त है। भगवान की बहुत प्रकार की शक्तियां, उसमें क्रिया शक्ति है, ज्ञान शक्ति है, लीला शक्ति है, उसमें से एक शक्ति है विद्या शक्ति है, ज्ञान शक्ति। सो भगवान की ज्ञान शक्ति से ओतप्रोत है, इसलिए भगवान इसको अपना गुरु बता रहे हैं। हालांकि शक्ति तो शक्तिमान पे निर्भर करती है, यानी कि ज्ञान आ तो रहा है कृष्ण से ही आ रहा है, लेकिन भगवान श्री कृष्ण अपने द्वारा दिए गए ज्ञान को सम्मान दे रहे हैं ताकि हम उसको सम्मान दें। यस, तो भगवान कृष्ण बता रहे हैं ये वास्तव में सर्वोच्च गुरु है। इसके बाद और क्या बताया जा रहा है, गीताश्रय हम तिष्ठामि गीता में परमं गृहम गीता ज्ञानम समाश्रित्य त्रिलोक पालयाम्यहम। मैं गीता में स्वयं उपस्थित हूं, गीता मेरा परम धाम है, मैं गीता के ज्ञान से तीनों लोकों का पालन करता हूं। तो बोला तीनों लोकों का भला पालन कैसे होगा? क्योंकि समस्त जगत का पालन होता है धर्म से। अधर्म तो संसार को नीचे लेके जाएगा, नाशवान बनाता है, लेकिन अगर कोई चीज उठती है, जीवित होती है, सक्रिय होती है, तो धर्म से होती है। तो भला धर्म कैसे आता है? भगवान धर्म को स्थापित करते हैं भगवद गीता के संदेश के माध्यम से। सिर्फ उस संदेश को हमें रिपीट करना है और रिपीट करते रहेंगे ना, धर्म बना रहेगा और चीजें आगे बढ़ती रहती हैं। यस, जैसे कि अर्जुन थे, अर्जुन भगवान श्री कृष्ण के धाम या लीला समाप्त करने के बाद वो जा चुके हैं, तो अर्जुन अब उनकी अनुपस्थिति में ना बड़ा कमजोर फील कर रहे थे। लेकिन जैसे ही उन्होंने भगवद गीता के उस संदेश को रिकॉल किया, फिर से उनको शक्ति का संचार अपने हृदय में महसूस हुआ। तो इसलिए भगवद गीता जो है वास्तव में अपलिफ्ट करने वाली, तो पूरे जगत का पालन करते हैं भगवान श्री कृष्ण इस भगवद गीता से, और इसमें स्वयं भगवान स्थित है। इस प्रकार से श्रीमद् भगवद गीता का महात्म्य अनंत है। मतलब भगवद गीता का जितना गुणगान किया जाए उतना कम है। इनफैक्ट आदि शंकराचार्य तो ये तो कहते हैं एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम। अगर शास्त्रों में कोई शास्त्र है तो वो है श्रीमद् भगवद गीता। एको देवो देवकी पुत्र एव, अगर सभी देवी देवताओं में अगर कोई परम भगवान है तो वो कौन है? भगवान श्री कृष्ण, देवकी पुत्र एव। मंत्र एक तस्य नामानि यानी, अगर कोई मंत्र है तो भगवान श्री कृष्ण का नाम है।
और कर्माप्य एकम तस्य देवस्य सेवा, वास्तव में कोई कर्म यानी कोई कार्य करने योग्य है तो क्या है? इनकी सेवा, भगवान श्री कृष्ण की सेवा। पर यस, एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, या भगवान श्री कृष्ण के मुख से निकली वाली जो गीता है ये है मुख्य शास्त्र। तो इसलिए इसकी शरण में हमें निश्चित रूप से जाना चाहिए। वास्तव में भगवद गीता जो है वो महाभारत का हिस्सा है। अब महाभारत के अंदर है एक लाख श्लोक, उनमें से भीष्म पर्व के अंदर आते हैं ये अठारह अध्याय सात सौ श्लोक। अब देखा जाए तो ये तो एक लाख श्लोक और ये सिर्फ सात सौ श्लोक, लेकिन जैसे कि ना किसी हीरे की अंगूठी में निन्यानवे परसेंट होता है सोना, सिर्फ एक परसेंट होता है हीरा, लेकिन वो हीरे की अंगूठी कहलाती है हीरे की अंगूठी। इवन दो हीरा इज इन माइनॉरिटी, सोना इज इन मेजॉरिटी, लेकिन फिर भी हम उसको लेके चल रहे हैं, वाह ये तो जी डायमंड रिंग है। उसी प्रकार से पूरी जो महाभारत है वो तो है सोना, गोल्ड, उसमें जो हीरा है वो है श्रीमद् भगवद गीता। वास्तव में ना सारी महाभारत बोली इस तरह से गई थी so that Bhagavad Gita can be spoken, ताकि सारा जो सीन पहुंचे इस जंक्चर पे पहुंचे कि भगवद गीता भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बोले ऐसा। तो इसलिए भगवद गीता का पाठ करना अत्यंत आवश्यक है। और भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के माध्यम से हम ही को तो गीता बोल रहे हैं। अरे अर्जुन तो पहले से भक्त हैं, भक्तों उसी में सखा चाहिए, तू मेरा सखा है तो तू मेरा भक्त है। भक्तों का गीता सुनानी जी, वो तो ऑलरेडी स्थित है भक्ति के अंदर। पर हाँ, अर्जुन के माध्यम से हम सबको गीता सुना रहे हैं भगवान श्री कृष्ण। तो इसीलिए ये लेके चलना चाहिए कि ये गीता का एक एक श्लोक वास्तव में मेरे लिए है। यस, मैं अमोघ लीला दास, मैं कृष्णदास, मैं राधिका दासी, मैं कमला, मैं मैं सुमेधा, व्हाटएवर, मैं लिली, मैं रीटा सेनरीटा, व्हाटएवर यू आर, ये मेरे लिए है। ये भगवान कृष्ण बोल रहे हैं अर्जुन के लिए नहीं है, ये मेरे लिए है। ये सोच के चलना चाहिए। जैसे कोविड जब आया था ना, कई रिपोर्टर जाके पूछते डॉक्टर से, सो डॉक्टर साहब कोविड इतना फैला हुआ है, भला क्या क्या प्रिकॉशंस हमें लेने चाहिए, प्लीज बताइए ना। और फिर डॉक्टर बताएगा okay for certain dos and don'ts. अब वो जो कुछ बता रहा है वो रिपोर्टर को बता तो रहा है हालांकि, पर रिपोर्टर के थ्रू हमें बता रहा होता है, सुनने वालों जो जो भी ये टीवी चैनल देख रहे हैं वो ये सब प्रिकॉशंस लें, राइट। उसी प्रकार से अर्जुन सवाल पूछ रहे हैं, भगवान कृष्ण जवाब दे रहे हैं, लेकिन उसका पर्पस क्या है? वेल, अर्जुन के माध्यम से पूरे जगत में भगवद गीता का प्रचार प्रसार करना। तो इसीलिए एक एक श्लोक हमारे लिए बोला गया है किस प्रकार से जीवन हमें जीना चाहिए। इस संसार में रह करके कर्म बंधन में नहीं फंसना है, यस, टेंशन एंजाइटी में नहीं फंसना है, ईर्ष्या द्वेष में नहीं फंसना है, काम क्रोध में नहीं फंसना है, और ना फंस करके आगे कैसे बढ़ना है, ये साइंस एक्सप्लेन करती है श्रीमद् भगवत गीता। तो निश्चित रूप से भगवद गीता तो हमको पढ़नी चाहिए, साथ ही औरों को पढ़ानी भी चाहिए, because when you give Krishna you get Krishna. Yes, जब जितना आप कृष्ण को बांटते हैं उतना कृष्ण आपको मिलते हैं। और आप देखिए आज भगवद गीता का प्रचार प्रसार इस्कॉन इतना किया है कि जब से इस्कॉन शुरू हुआ है और अब तक हम पूरी दुनिया में पचपन करोड़ भगवद गीता बांट चुके हैं। और अक्रॉस द ग्लोब ये डिवोटीज आप देखते हैं ना सड़कों पे गीता बांट रहे हैं, खुद धुआं खाते हैं और आपको गीता पकड़ाते हैं, आपसे आलोचनाएं लेते हैं और आपको गीता पकड़ाते हैं। और ये सब पढ़े लिखे समझदार लोग हैं जो कि कहीं ना कहीं बड़ा कंफर्टेबल जीवन जी रहे होते हैं, लेकिन उन्होंने अपने कंफर्ट्स को छोड़ा किसके लिए? जगत कल्याण हेतु। यस, उन्होंने इन कंफर्ट्स को छोड़ा है गीता को आप तक पहुंचाने के लिए। सो, गीता जो है निश्चित रूप से डिवोटीज वगैरह रहे हैं, और स्पेशली दिसंबर का महीना जब आता है तो डिवोटीज सड़कों पर उतर जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं, स्कूल्स में जाते हैं, ऑफिस में जाते हैं, ब्यूरोक्रेट से मिलते हैं, घर घर जाते हैं और लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप भगवद गीता को लीजिए। पर यस, अगर आप चाहते हैं कि आप घर बैठे भगवद गीता आप तक पहुंच जाए तो ये सुविधा भी उपलब्ध है। तुम्हारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वैसे इसका लिंक है, उसमें क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। वहां पर गूगल फॉर्म का लिंक है, there you can give your details and then we will send Bhagavad Gita to your home. पर कोई बोल सकता है जी गीता तुम्हारे पास है, क्या करेंगे हम? अरे नहीं जी, इसको बांटना भी होता है। और वैसे भी नया साल आ रहा है, नए साल में आप क्या देंगे किसी को? मिठाई। मिठाई तो ये रात को खाई, सुबह कमोड में निकल जानी सारी सारी, चाहे वो कैसी भी मिठाई हो, लेकिन सुबह सुबह पीली होकर निकल जाती हो, ओहो फ्लश में निकल गई सारी। हाँ जी, तो ये नया साल का गिफ्ट हो गया बस एक रात का। और क्या दे सकते हैं आप? डायरी, 2024 की डायरी दे देंगे आप, लेकिन डायरी कितना चलेगी? एक साल, that's it. जैसे ही 2025 शुरू होगा वो रद्दी है, उसके बाद फिर आप जो करना चाहो उसका लिफाफा बना लो वाली आप। तो ये एक ऐसा गिफ्ट है जो चलेगा एक साल, लेकिन भगवद गीता एक ऐसा गिफ्ट है जो कि जीवन भर का गिफ्ट है। तो इसीलिए आप किसी को मिठाई दें, डायरी दें, अवश्य दें जी, हम मना नहीं कर रहे, लेकिन साथ में भगवद गीता भी अवश्य दें। तो इसीलिए हमें औरों को भगवद गीता बांटनी चाहिए। यस, और इसको इतना बांटना चाहिए that one day government declares it to be the book of nation, कि हर एक के पास पहुंच चुकी है जी, अब तो इसकी शिक्षा को अनिवार्य करना पड़ेगा। हरियाणा जैसे राज्यों में हालांकि ये अनिवार्य हो चुकी है, पर एक दिन ऐसा आएगा जब पूरे देश भर में भगवद गीता अनिवार्य हो जाएगी, स्कूलों में पढ़ाई जाएगी, it would be part of syllabus. वाह! लेकिन उससे पहले हमें घर घर गीता पहुंचानी है। तो इसलिए न्यू ईयर का मौका है, तो नए साल पे आप किसी को भगवद गीता भी गिफ्ट कर सकते हैं। तो अगर आपके 10 दोस्त हैं, 50 दोस्त हैं, 100, 200, जितने भी हैं, well you can get as many copies as possible. So Gita को अगर आप बांटते हैं तो उसका भला महात्म्य क्या है? तो वैष्णव तंत्र के अंदर दिया गया है, शतपुस्तकादानश्च गीताया प्रकरोति यः स याति ब्रह्म सदनम पुनरावृत्ति दुर्लभम। कोई 100 भगवद गीता का दान देता है वह परम पद की प्राप्ति करता है, जहां से पुनः वह इस भौतिक जगत में जन्म नहीं लेता। साथ ही अगले श्लोक में बताया गया है, गीता दान प्रभावेन सप्त कल्पमितास्मा विष्णु लोकम वाप्यन्ते विष्णुना सह मोदते। गीता के दान के प्रभाव से मनुष्य 7 कल्पों तक भगवान विष्णु के लोक में निवास करता है, जहां वह आनंद पूर्वक भगवान विष्णु के सानिध्य में रहता है। तो अगर आप भी भगवान के सानिध्य का अनुभव लेना चाहते हैं तो आपको भगवद गीता को बांटना चाहिए। श्रील प्रभुपाद जी और उनके अनुगत जितने भी भक्त हैं ऑल अक्रॉस द ग्लोब इस भगवद गीता का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। सो गीता को अगर आप बांटना चाहते हैं तो गिफ्ट भी दे सकते हैं, और इसके अलावा अगर आप चाहें तो किसी स्कूल में कंपटीशन भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जहां पर बच्चों को दी जाएगी भगवद गीता और साथ ही उसमें से होंगे कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस, बच्चे उसको अटेम्प्ट करेंगे, and then there can be some prize as well, like for example से किंडल दे दिया आपने, कोई साइकिल दे दी, कुछ वॉचेस दे दी।
कोई ऐसे प्राइस भी दे सकते हैं। इसी बहाने बच्चे भगवद गीता पढ़ेंगे, घर में उनके पेरेंट्स पढ़ेंगे, बिकॉज गीता जब घर पहुंचेगी दैट्स आल्सो वेरी वंडरफुल। साथ ही आप किसी मॉल में भी जाकर के थोड़ी देर कीर्तन कर सकते हैं और स्टॉल लगाएं, वहां पर गीता को रखें और अगर कोई लेना चाहे तो भगवद गीता ले सकता है। साथ ही ऑफिस में भी आप जाकर के स्पॉन्सरशिप करा सकते हैं। यस, नया साल आ रहा है, कुछ लोग ये भी करते हैं कि हम अपने जो एम्प्लॉयज हैं उनको हम गिफ्ट देना चाहते हैं, तो यूजुअली काजू किशमिश वगैरह का वो बाउल तैयार करते हैं, उसमें पन्नी लपेट करके उसको अच्छे से बॉक्स बना करके हैप्पी न्यू ईयर। सो कुछ ऐसी कंपनीज भी हो सकती हैं who are open for Bhagavad Gita. कुछ ऐसे वैश्य समाज के लोग भी हैं जो कि क्या करते हैं, अपनी कंपनी में कहते हैं भगवद गीता बांटेंगे जी, और कहेंगे तो हमारा धर्म है ये, व्हाई नॉट। तो इसीलिए कुछ कंपनीज ऐसी भी होती हैं जो कि गिफ्ट के तौर पे आपसे ले सकती हैं श्रीमद् भगवत गीता। तो इसलिए कई तरीके हैं भगवद गीता को बांटने के, चाहे आप रोड में बांटिए, चाहे मॉल से बांटिए, किसी को गिफ्ट दे सकते हैं, या फिर इवन आप कॉल भी कर सकते हैं। One of the devotee friend of mine, उसके पास कॉलिंग उसकी फ्री है, जितनी भी कॉल करना चाहे करता है। तो उसने क्या किया हुआ है, कॉल करेगा, डायरेक्टरी उठाई उसने, डायरेक्टरी उठाता है अपने जितने भी आसपास के वेलफेयर सोसाइटीज की जो डायरेक्टरी होती है, कॉल करता रहता है, आप गीता लेना चाहेंगे जी, बोलता है हाँ, तो उसको फिर स्कैन कोड भेज देगा, जैसे लक्ष्मी आ जाती है उसको गीता पहुंचा दी जाती है। तो इस प्रकार से डायरेक्टरी में भी लेकर ये कॉल कर सकते हैं बार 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 बार, and then to different numbers, and then बिल्कुल पॉसिबल है। तो कई आर डब्ल्यू ए की डायरेक्टरीज होती हैं, वो आपको मिल जाएंगी, वो भी कर सकते हैं। येलो पेजेस भी हैं, again you can give a call, और कोई लेना चाहे व्हाई नॉट. एडवर्टीजमेंट भी आप देना चाहें तो दे सकते हैं, and then you can distribute Bhagavad Gita by advertisement as well. So there are various ways to distribute Shrimad Bhagavad Gita. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपका खुद का attitude and your zeal, your enthusiasm to spread Shrimad Bhagavad Gita. तो इसलिए उत्साह पूर्वक अगर आप निकलेंगे भगवद गीता बांटने के लिए, people will certainly take it. कुछ लोग हैं जो मना करेंगे, विच इज ओके. हम भी जब बुक डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं लोग मना करते हैं। अभी हम रिसेंटली कीनिया गए थे, there were many people who are saying no, not interested. पर कुछ ऐसे भी थे, वेल ऑफ कोर्स थोड़ा बातचीत करेंगे, they will take it also. तो इसलिए अगर कोई मना भी करें गीता के लिए तो हमें हतोत्साहित नहीं होना चाहिए। कुछ लोग अभी तैयार नहीं होते, but yes we are preparing them for that. तो इसलिए हतोत्साहित हुए बिना हमें आगे बढ़ना चाहिए। बट यस, मंत्र याद रखिए, शर्माना नहीं, घबराना नहीं। ये मंत्र बोला और आप आगे बढ़िए and distribute Shrimad Bhagavad Gita, because remember when you give Krishna you get Krishna. So wishing all of you a very very Krishna conscious Mokshada Ekadashi and Gita Jayanti. So have a great reading time of Srimad Bhagavad Gita and give your heart to Srimad Bhagavad Gita and make your heart full of devotion for Lord Shri Krishna. Hare Krishna. Gita Jayanti Mahamahotsav की जय, मोक्षदा एकादशी की जय। Hare Krishna.
Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium.